Hi everyone, welcome back to my channel, कैसे हैं आप लोग? So, आज की इस वीडियो में मैं आप सब के साथ शेयर करने वाली हूँ हर तालिका तीच मेकप लुक और ये बहुत ही सिंपल मेकप लुक है और अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक मेरे चनल को जबूर सब्सक्राइब करिएगा और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं तो चलिए लट के स्टार्टेट स्किन केर करने के बाद सबसे पहले मैं अप्लाई करूंगी प्राइमर तो यहां पर मैंने फिट मी का प्राइमर लिया है और इसको आप अपने टीजोन एरिया पर अप्लाई कर लीजे और ये काफी अच्छे आपको मॉश्टराइज भी करता है आपके स्किन को तो अगर आ प्राइजर नहीं लगा रहे तो आप इसको भी लगा सकते हैं तो यहां पर मैंने लिया है फांडेशन ओलीविया का फांडेशन इसमें मेरा शेड है नेशरल गलो और इसको मैं डॉट डॉट करके पहले अपने फेस पे अप्लाई कर लोगी फिर इसके बाद इसको फेलाना को मैं अज़र कंसीलर यूज़ कर रहे हूं अपने अंडर आई एरिया पर मैंने या पर कोई कंसीलर नहीं लिया है क्योंकि बहुत सिंपल मेक अप लुक है इसलिए और इसको भी मैं डाप डाप करके ब्यूटी ब्लेंडर के हल्प से ब्लेंड कर लोगी और इसका सेट हो जाए और अपने ने के अरिया को भी एने के अरिया को भी नहीं भूलना आपको इसके बाद मैं सेट करने के लिए इसको यूज़ करूंगी इस मेकप सेटिंग स्प्रे तो यहां पर मैंने लिया है मेबलीन का मेकप सेटिंग स्प्रे और इस प्रे करने के बाद आप के जो फेस पे हैं वो स्प्रेई गुल जाल जाए इसके बाद मैं करूंगी आई बोन्स को फिल और इसके लिए मैंने यह प्रोड क्रील यूस किया है इसके साथ इसके साथ पूली भी आता है प्रोडक्ट भी आता और मैं एमेजन्स से खरेदा का midnight Selena güzel झाथ का फे यह जो बहु के लाटी दूट्र रखूंगे उसके बाद मैंने थोगा सा डार्क शेड लेकर और एक डैप्स देने की कोशिश किये अपने आई के कॉर्णर पर अपलाई किया है ऑटर और पर उसके बाद मैं इसमें एक सिमर है उसको अपलाई करूँगी आप देख सकते हैं इसको मैं अप्लाई कर लूँगे अपने आई लिट्स के बीच में कट क्रीज एरिया पर और में ब्रश की हथ से सबको ब्लेंड कर दूँगी एक साथ फिर मैं आई-लाइनर लगाऊंगी तो आई-लाइनर के लिए मैंने आप लिए लैकमी का आई-लाइनर है इसलाइनर की जो ग्रिप है वो काफी अच्छी एगर आप बिगणर है बहुत अच्छी से लगा सकते हैं और यह आई-लाइनर जो है वो वाटर पूरूफ नहीं है इसमज हो जाता है तो इसके बाद मैं लगाऊंगी काजल काजल के लिए मैंने यहाँ पे लिए शुगर क apply करोंगी काफी अच्छी से blush लग जाता है इससे और बहुत अच्छा palette है ले रोडा का इसमें आपको सब कुछ मिल जाता है highlighter blush और eyeshadow भी highlighter के लिए मैं यहापे यूज करें शिवाना colors का highlighter तो इसको आप अपने bridge of nose and forehead पे apply कर लिजे और अपने brow bone पे भी apply करना नहीं भूलिएगा इसके बाद मैं लगाओंगी mascara तो mascara के लिए मैंने लिया है यहापे Maybelline Hypercul mascara इसके बाद मैं लगाओंगी lipstick तो lipstick के लिए मैंने यहापे लिया है like me 925 के lipstick है यह और इसमेरा shade pink shade है लेकिन इसको लगाने अपने lips को outline जरूर कर लिजे outline के लिए मैंने यहापे लिप liner और इससे मैं अपने lips को outline कर रही हूं lip liner लगाने के बाद मैं लगाओंगी lipstick और lip liner लगाने के फाइदे यह हैं कि आपके lipstick जो है फैलती नहीं है और काफी अच्छा शेप आता है तो lipstick लगाने के बाद हमारा make-up look बिल्कुल complete है और यह वाली जो जो जोलरी है यह मैंने Amazon से खरीदी थी काफी affordable है यह और इसको मैं wear कर रही हूं आज और आप लोग बताएगा comment box में कि यह वाला make-up look आप लोगों कैसा लगा और बहुत यह easy make-up look है यह create करना और आप लोग comment box में जरूर बताएगा और अगर मेरे चैनल पर नए है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लिजएगा और यह वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजएगा तो मिलते हैं आप से नेक्स वीडियो में बाई